तुलसी में उख जाए मंजरी तो कर लो यह काम धन का अमबार लग जाएगा हिंदु धर्म में तुलसी को पूजन यह स्थान दिया गया है जोतीस सास्त्र के अनुसार अगर आपके तुलसी के पोधे में मंजरी निकल आई है तो यहां भहुती शुबह माना जाता है उनकी पुजा में तुलसी का पिशेश तोर पर इस्तेमाल किया जाता है ऐसे में अगर आप तुलसी के बत्तों के साथ ही तुलसी की मंजरी बगवान विश्नु को अर्पित करते है तो इस से रुका हुआ धन वापस आने की संभावना बढ़ती है साथ ही आई में भिविद्धि होती है और यदि आप धन प्राप्ति वा धन लापकी कामना रखते है तो तुलसी की मंजरी को एक लाल रंग के कपड़े में बान दे और फिर उस कपड़े को अपने घर की तिजोरी में रखते कहते है कि इससे घर में हमेशा मा लक्ष्वी की कृपां बनी रहती है और बरकत होती है और इसके अलावा तुलसी की तरह ही गंगा जल को भी हिंदु धर्म में पवित्र माना गया है इसलिए तुलसी की मंजरी को गंगा जल में मिलाकर घर की उत्तर दिशा में रख दे फिर रोजाना इस जल का पूरे घर में छिड़काव करे ऐसा करने से घर में आ रही निगेटिविटी दूर होती है और आर्थिक स्थिती में भी सुधार होता है इसके अलावा मा लक्ष्मी की पूजा करते समय पूजन सामगरी में तुलसी की मंजरी को शामिल करना शुभ माना जाता है खास तोर पर शुक्रवार के दिन मा लक्ष्मी को तुलसी की मंजरी जरूर अर्पित करे इससे मा लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और धन का आगमन होता है तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे जरूर बताना और चेनल को सब्सक्राइब जरूर करना